एक करोड़पति का बेटा जो कि अपनी गाड़ी लेकर घूमने के लिए गांव की तरफ निकला था, उसको गांव की संस्कृति और देहात इलाके कुछ ज़्यादा ही अच्छे लगा करते थे। जैसे वो एक गांव के अंदर से गुजर रहा था तो एक झोंपड़ी के सामने उसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है। जैसे वह गाड़ी ख़राब हो जाती है तो वह उतरता है, चेक करता है कि आखिर क्या हुआ। इतने में ही वहाँ पर बारिश होने लगती है और दोस्तों बारिश का जोर इतना ज़्यादा था कि उसकी गाड़ी ख़राब तो हो गई थी, लेकिन वहाँ पर अब मिस्त्री भी आने से मना कर देता है कि अब बारिश हो रही है और मैं सुबह आऊँगा। दोस्तों उसके बाद जो झोंपड़ी थी जिसके सामने गाड़ी ख़राब हुई थी, उसके बाद फिर इस घटना में क्या होता है पूरी जानकारी लेने के लिए यहाँ पर वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दिल को भावुक कर देने वाली कहानी, दिल को भावुक कर देने वाली घटना यहाँ पर घटित होती है। आखिर क्या हुआ था दोस्तों? नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। एक करण नाम का लड़का रहा करता है जिसका पिता करोड़पति है, बहुत सारी कंपनियां हैं, फैक्ट्रियां हैं और करण की अच्छी परवरिश हुई है, नौकर चाकर हैं, उसको ज़्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा जीवन के अंदर। लेकिन दोस्तों करण यहाँ पर कुछ अलग ही ख्यालों वाला है। करण को उस वातावरण में शांति महसूस नहीं हो रही थी। उसको लग रहा था कि उसका दम घुटता है इन महंगी महंगी कारों के अंदर, महंगे महंगे बंगलों के अंदर, और जो करोड़पति का उसके ऊपर लेबल लगा हुआ था उससे उसको नफरत होने लगी थी, क्योंकि ना ही वह कहीं अकेला जा सकता था और ना ही वह खुलकर ज़िंदगी को आम लोगों के बीच में जी सकता था। दोस्तों यह तो दुख वाकई में हो जाता है जब इंसान या तो पॉपुलर हो जाता है या फिर इंसान ज़्यादा अमीर होता है या फिर कोई एक्टर वगैरह बन जाता है, तो उसके सामने जीवन के अंदर ये परेशानी तो आती ही है। वह खुलकर ना जी सकता है, ना खुलकर अकेला दुकेला कहीं घूम सकता है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर जो करण होता है वह एक डिसीजन लेता है कि वह चुपके से घर से निकलेगा गाड़ी लेकर और ग्रामीण संस्कृति को देख कर आएगा, गांव के लोगों को देखेगा, गांव में लोग कैसे काम करते हैं, किस तरह से रहते हैं, और वह अकेला जाएगा। यह डिसीजन वह ले लेता है। तो रात के समय में वह एकांत में जब उसके माँ बाप सो जाते हैं तो वह गाड़ी निकालता है चुपके से और वह अकेला ही घर से बाहर घूमने के लिए निकल जाता है। दोस्तों अब यहाँ पर क्या होता है, गाड़ी को घुमाते घुमाते अब वह गांव की तरफ जाने लगता है, गांव के लोगों को देखने लगता है। अभी सुबह का समय था, सुबह तकरीबन पाँच बजे वह घर से निकला था और जैसे ही वह घर से निकला था तो निकलते निकलते उसको थोड़ा दिन हो जाता है, तो गांव के लोगों को इधर उधर देखने लगता है। कोई अपने खेतों से चारा ला रहा है, कोई चारे को काट रहा है, कोई अपने पशुओं को चराने के लिए जंगल की तरफ ले जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें उसको बड़ी अच्छी लगा करती थी और उन चीज़ों को देखकर बड़ा ही मुग्ध मोहित हो रहा था, देख करके बड़ा खुश हो रहा था। कई बार किसी पगडंडी पर अपनी गाड़ी को रोक देता और वहाँ पर लोगों को खेतों में काम करते हुए देखता। इसी तरह से वह कई गांवों में घूमता है पूरे दिन और जब शाम हो जाती है तो वह वापस की तरफ लौटने लगता है और वापस लौटते वक्त एक गांव से वह गुजरता है। तभी उस गांव से जब वह गुजर रहा था तो पहले गांव के लोगों को देख रहा था, बड़ा खुश हो रहा था उन्हें देखकर, और कई बार वह रास्ते में रुककर बच्चों के साथ खेलने लगता।
बच्चों को कई बार आइसक्रीम वगैरह खिलाने लगता। इस तरह से वह अपनी यात्रा कर रहा था गांव-गांव में। अब एक गांव से जब वह गुजर रहा था शाम के समय, तो एक झोंपड़ी के सामने आते ही उसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है। जब उसकी गाड़ी ख़राब हो जाती है तो वह अपने मैकेनिक के पास फ़ोन करता है, लेकिन मैकेनिक पहले तो यह कहता है कि सर मैं अभी आने वाला हूँ, थोड़ी बहुत देर रुक जाइए, थोड़ा सा काम बाकी है। लेकिन थोड़ी देर के बाद वहाँ पर भारी बारिश शुरू हो जाती है, तो मैकेनिक कह देता है कि सर ग्रामीण रास्ता है, कीचड़ ज़्यादा है, अब मैं नहीं आ सकता, आप वहीं पर रुक जाइए और मैं सुबह आ जाऊंगा बाइक लेकर के और आपकी गाड़ी को सही कर दूंगा। अब वह जो लड़का था करण, वह परेशान सा तो हो जाता है कि यार आज बारिश में मुझे गांव में समय गुजारना होगा। लेकिन तभी वह नज़र करता है कि उसकी गाड़ी के सामने जो झोंपड़ी थी बगल में, जहाँ पर गाड़ी ख़राब हुई थी, उसमें एक बहुत ही सुंदर लड़की थी। वह लड़की को देखकर बड़ा ही आश्चर्यचकित हो जाता है कि गांव के अंदर इतनी गरीबी में एक सुंदर सा फूल इस कीचड़ में खिला हुआ है। इस तरह से वह अपने मन में मन में भावनाएं करने लगता है और वह फिर गाड़ी से उतरता है और उस झोंपड़ी के अंदर जाता है और उनको बताता है कि मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है और अब मुझे ठहरने की जगह नहीं है। दोस्तों, गांव के लोग इतने भोले भाले होते हैं, उनसे कहते हैं, लड़की के माँ बाप भी कह देते हैं, लड़की भी कह देती है कि तुम आज हमारी झोंपड़ी में ही रुक जाओ और सुबह यहाँ से चले जाना। तो वह वहीं पर रुक जाता है, गाड़ी साइड में खड़ी हुई थी। तो वह जब खाना बनाते हैं तो रूखा सूखा चटनी रोटी जो भी कुछ उनके पास होता है वह उस लड़के करण को देते हैं और कहते हैं कि साहब हमारे पास ज़्यादा खाने को तो अच्छा नहीं है, लेकिन यह रूखी सूखी हैं, इनको आप प्यार से खा लीजिए। तो जो करण होता है उन रोटियों को खाता है तो उस रोटियों में उनको करण को बड़ा खाने में बड़ा अच्छा महसूस होता है कि रूखी सूखी और कितने प्यार से ये लोग बनाकर खाते हैं और कितनी शांति से रहते हैं। एक मैं हूँ एक मैं हूँ मेरे घर में छप्पन भोग है, लेकिन फिर भी मैं अधूरा सा हूँ। अब वह उस खाने को खाता है और वहीं पर उस लड़की से एक दो घंटे तक बातचीत करता है, उसके माँ बाप से भी बातचीत करता है। वह लड़की उसको भा जाती है। गांव के लोग तो उसको भाए थे, लेकिन लड़की भी अब उसको अच्छी तरह से भा जाती है और अब वह मन ही मन सोचने लगता है कि अब वह उस लड़की से शादी कर लेगा। दोस्तों, रात गुजरती है, सुबह जैसे उसकी आंखें खुलती हैं तो झोंपड़ी के अंदर कोई भी नहीं था। जब वह जगता है, बाहर की तरफ निकलता है, तकरीबन नौ दस बज चुके थे सुबह के। तो झोंपड़ी के जो लोग थे, यानी कि उस लड़की के माँ बाप और वह लड़की, खेतों से तब तक चारा काटकर अपने सर पर लेकर गठरी को अपने गांव की तरफ लौट रहे थे। वह यह नज़ारा देखकर बड़ा ही खुश होता है कि देखो गांव का जीवन कितना सुंदर है, ना इनको कंपनी की चिंता है, फैक्ट्री की चिंता है, ना ही मजदूरों की, ना ही किसी लेबर की, बस अपना खाते हैं और कमाते हैं। तो यहाँ पर अब दोस्तों वह उनको देखता है। फिर दोबारा जब वह घर वाले आ जाते हैं तो चाय वगैरह बनाते हैं, उसको नाश्ता करवाते हैं। उसके बाद जो उसका मिस्त्री होता है सुबह सुबह आ जाता है और गाड़ी को बना देता है। गाड़ी जब बन जाती है तो वह अपने घर पर जाता है। घर जाकर वह अपने पिता से के पास जैसे जाता है तो उसका पिता कहता है कि रात तुम कहाँ थे? तो वह कहता है कि मैं घूमने के लिए चला गया था और मेरी गाड़ी ख़राब हो गई थी। तो उसका पिता उसको डांटता है कि तू अकेला ऐसे क्यों जाता है, हमारे बहुत सारे दुश्मन हैं, तुझे रास्ते में ही मार देते तो क्या कर लेता तू। लेकिन लड़का करण कहता है कि पापा, जितनी जिसकी ज़िंदगी होती है उसको कोई भी नहीं मिटा सकता, यह सब भ्रम होता है। और मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। पिताजी बोलते हैं बताओ। मैं एक गांव के अंदर रुका था, एक झोंपड़ी के सामने मेरी गाड़ी खड़ी हो गई थी। उस झोंपड़ी में एक बहुत ही खूबसूरत लड़की थी और मुझे उससे प्यार हो गया है, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। उसका पिता जब इस बात को सुनता है तो तिलमिला जाता है और उसको धमकाने लगता है कि एक रात में तूने उस लड़की का क्या देख लिया जो तू उससे शादी करेगा। एक गरीब की लड़की को तू दुल्हन बनाकर हमारे इस, आ, हमारी इस कोठी में लेकर आएगा। इस बात को कहकर उसका पिता उसके ऊपर तिलमिला जाता है और उसको बुरी भली सुना देता है। लेकिन अंत में करण भी उससे यह कहता है कि बाबूजी, मैं शादी करूंगा तो उस लड़की से करूंगा, वरना ज़िंदगी भर शादी नहीं करूंगा। और फिर दोस्तों उसका पिता लड़ता हुआ अंदर की तरफ चला जाता है और फिर करण मौका देखकर वहाँ से फिर से फरार हो जाता है और आकर के वह उसी झोंपड़ी में घुस जाता है और वहाँ आकर के लड़की के माँ बाप से कहता है कि अंकल आंटी, मैं आपकी लड़की से शादी करना चाहता हूँ। यह बात जैसे अंकल आंटी सुनते हैं लड़की के माँ बाप, तो वह कहते हैं बेटा, हम आपके बराबर के और आपकी हैसियत के नहीं हैं, तुम अपनी शादी अपने हैसियत के लोगों से करना, हमारे पास ना देने के लिए कुछ है ना दहेज है, और हमारी बेटी इतने बड़े घर में जाएगी शायद उस घर को एक्सेप्ट ना कर पाए या वो घर वाले एक्सेप्ट ना करें। तो लड़का कहता है कि मैं आपकी बेटी के साथ शादी करके आपके ही पास रहूँगा, मैं उसको उस घर में ले ही नहीं जाऊँगा। तो माँ बाप खुश हो जाते हैं कि कितना अच्छा लड़का है। और फिर उसके बाद दोस्तों इन दोनों की मंदिर में शादी करवा दी जाती है। पूरे गांव के सामने बड़े धूमधाम से शादी होती है और फिर वह लड़का वहीं पर रहने लगता है लड़की के साथ ही। एक और छोटा सा कमरा बना लिया जाता है, वहाँ पर लड़के के अकाउंट में बहुत सारे पैसे थे। अब उसका पिता जो होता है उसको बड़ी चिंता होती है कि बेटे से चलो मैंने लड़ाई तो कर दी, लेकिन बेटे के बगैर मन भी तो नहीं लग रहा। कुछ दिनों के बाद उसका पिता अपनी नई गाड़ी लेकर वहाँ पर पहुँचता। बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियाँ उसके आगे पीछे थी। उस गाड़ी में उसका पिता और उसकी माँ थी। वह झोंपड़ी के सामने रुकते हैं और उतरते हैं, अपने बेटे के सामने जाते हैं और कहते हैं कि बेटा तू जीत गया, हम हार गए, लेकिन अब ऐसा करो हमारे घर की बहू को हमारे साथ अपने घर ले चलो। तो दोस्तों बड़े धूमधाम से जो करण होता है अपनी पत्नी को अपने घर ले जाता है। घर पर उसके माँ बाप रह जाते हैं पत्नी के। कुछ दिन अपनी पत्नी को अपने घर पर रखता है और फिर कुछ दिन के बाद अपने माँ बाप को भी, यानी कि लड़की के माँ बाप को भी वह वहीं पर बुला लेता है और बड़े धूमधाम से और बड़ी शान से वह लोग एक साथ रहते हैं। तो इस तरह से दोस्तों एक अमीर का दिल गरीब पर आया और अपना अच्छा खासा घर बसाया।
कई बार कई लोग ऐसे होते हैं, लेकिन जिसके पास पैसा आ जाता है या फिर जो अमीर होता है, ज़्यादातर वह लोग नकचढ़े और उल्टे सीधे स्वभाव के होते हैं, गरीबों को कुछ ज़्यादा समझते नहीं हैं, अहमियत नहीं देते हैं। लेकिन कुछ गिने चुने लोग ही अमीर होने के बाद या पहले से ही अमीर हों तो वो गरीबों की सेवा भी करते हैं और गरीबों को मान सम्मान भी देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप क्या कहना चाहोगे इस कहानी के बारे में? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगला प्रोग्राम जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।